यानि एक मिलियन विजिटर्स हर साल स्टैचू अफ यूनिटी में भी आ गए तो मुझे बड़ा अस्चरय होगा यहां पर देख विए इतना सुन्दर नहीं है स्टैचू इतना अट्रैक्टिव नहीं है सकता हूं कि अगर तुम्हें इन दो हस्तियों से मिलने का मौका या इनके साथ समय बिताने का मौका मिले तो तुम किसको चूज करोंगे आइनो यू आर्गुमेंट्स चूनकर एकोनोमी भी सोचें नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है डॉक्टर गोरब अवाना और आज किस वीडियो में हम मिश्टर दुरुराथी द्वारा दियेगे कुछ आर्गुमेंट्स का FACT CHECK और POST MATEM करने वाले हैँ और देखेंगे कि उसके जो आर्गुमेंट्स है किस तरह से metaphistry है और वह किस तरह से लोगों को misguire करते हैं अगर आप भी यूटुब पर दूरुव को कर रहा हूं देखिए इन पांस सालों के अंदर स्टैची ओफ यूनिटी को लेकर इतना सफिसेंट डेटा आ चुका है कि दुरूब की उस वीडियो का नाकेवल वीडियो का उसकी जो सफिस्ट्री आर्गुमेंट है उनको एक्सपोज करने के लिए वह काफी सफिसेंट है तो 350 मिलियन यानि 35 करोड रुपीज हर साल स्टैची ओफ यूनिटी जनरेट करेगा यानि की 120 येर्स इसे लग जाएंगे 3000 करोड रुपे की कौस्ट को ब्रेक इवन करने में अब तुम्हारा ये आर्गुमेंट सुनकर एकोनोमी भी सोचे मुझे मारो मुझे मारो मुझे मारो बाकी 90 परसेंट सा अनर्गनाइज से आता है अगर इस बात को लेमेन नजरी से देखा जाए तो इसका सिंपल सार्थ यही है कि हमारी सरकार यह हमारी एकोनोमिकल इंस्टिउशन भारत में होने वाले जितने भी ट्रांजिक्शन है उनका केवल 10 परसेंट का ही रिकोर्ड र रहा हूं क्योंकि तुमने का कि केवल 25 क्रोड रुपे का रेवेन्यू कलेक्शन हुआ लेकिन सिर्फ और सिर्फ 25 क्रोड रुपे yearly revenue generation होता है इन सारे तुम्हें यह बात पता होने चाहिए कि यह क्लेक्शन केवल organized sector का है इसमें अगर आप unorganized sector को भी जोड लोंगे तो actual earning ल कर दिसंबर 2022 में एक हफते के अंदर चार लाख लोग ने स्टैचियो और विचिट किया अगर मैं इसे पूरे साल में कनवर्ट करूं तो अप्रोक्स 15 से तकरीब अठारा मिलियन लोगों के आसपास यह डेटा बैठता है और तुमने क्या बोला था कि एक मिलियन भी मुश् जनरेट होगी वो तकरीबन 500-600 क्रोड रुपे के आसपास पेठेगी इस हिसाब से तो जो 3,000 क्रोड रुपे की अमाउंट इसे बनाने में लगी है वो 6-7 सालों में निकलाएगी त्यूकि जो सरकार ने टैक्स का पैसा लगाया है वो सरकार की ट्रेजरी में वापस आना च की है और हाँ जिसे तुम बार बार अर्निंग बोल रहे हो आके रिए किसकी अर्निंग है सरकार की सरकार अर्न करके कहां जाएगी सरकारों की हमेशा कोसिस होती है कि लोगों के पास पैसा आये वही उसकी असली अर्निंग है चलो एक एक एक्जामपल देखे बताता हूं लेकिन यह railway हमेशा नुक्सान में चलता है। वाई। लेकिन इससे रशिया को होने वाले social benefit बहुत जादा है। यूनो चाइना और जापान के इंदर blade train हमेशा नुक्सान में चलती है। लेकिन उससे समाज को होने वाले फायते उस नुक्सान से बहुत जादे बड़े है। क्योंकि वहाँ की जनता जोब के लिए 300-400 km तक भी up-down कर लेती है। इसी वज़े से उनका economical scale बहुत तेजी के साथ बढ़ा है। उन्होंने देश में एक ऐसा infrastructure खड़ा किया है जो खुद earning करके सरकार को नहीं देता। लेकिन उसकी बड़ी-बड़ी cities और economy आज इसी की देन है। ज़्यादे दूर जाने की ज़रत नहीं। हमारे देश में सरकारी school और university भी तो नुक्सान में चलती है। सरकार को इससे कोई earning नहीं लेकिन समाज को इससे बिलने वाले फायदे कि तुम्हें बात भी नहीं कर सकता। और just imagine अगर तुम्हें इन देशों का economical advisor बना दिया जाए तो क्या तुम ये metro या फिर इस तरह के जितने भी project हैं जो सरकार को income करके नहीं दे रहे क्या तुम बंद करा दोगे। देखो तुम्हारे problem यहीं है कि तुम इस statue या इस sector को एक बड़ी picture में नहीं देख रहे। और तुम्हारे analysis में यहीं mistake है कि तुम उस earning को earning मान रहे हो जो सिधा सरकार की जेप में जाए। लेकिन ऐसा नहीं होता brother लोगों की income देश की income है और तुम्हारा अगला argument इस statue की cost को लेकर दा तुम्हें इस बात का पता होना चाहिए कि हर एक design या structure का एक saturation point होता है इससे आगे जाना बहुत मुश्किल है या यू भी कह सकते हैं कि वह cost effective नहीं रहता चलो तुमसे engineering वाली बात करता हूं कभी computer या mobile use किया है obviously किया होगा लेकिन क्या तुम्हें पता है आज से कुछ साल पहले जब computer का development होना शुरू हुआ तो starting में CPU की जो clock थी वह 500 MHz, 600 MHz ऐसी होती थी फिर देर देरे 1 GHz, 2 GHz और यह बढ़ते बढ़ते आज 5 और 5.5 something के आसपास आके रोग गई और कोई भी company इससे उपर जाने की कोशिस नहीं कर रही पता है क्यों क्योंकि इससे उपर जाने पर power और heat exponential तरीके से आगे बढ़ने लगती है ऐसा नहीं कि company 5 या 6 GHz से उपर नहीं जा सकती है बिलकुल जा सकती है clock speed में केवल 15 से 20% के growth करने पर ही power और heat management इतना ज़्यादे बढ़ जाएगा कि उससे maintain करने के लिए पूरे system की cost 200 से 300% बढ़ ज इंजिनेरिंग लाला की दुकान नहीं है जहां एक किलोचिनी 50 रुपे की और दो किलोचिनी 100 रुपे की मिलती है यह इंजिनेरिंग है brother थोड़ी height बढ़ने पर उसकी जो price है वह exponential तरीके से आगे बढ़ती है देखो जिस spring बुद्धा की तुम बात कर रहे हो वह सन 2002 के आस पास थी जिसकी कीमत बढ़के 2018 में लगबग 3 डोलर के आस पास होगी इतलियंस की पिछले इन 15 सालों के या 16 सालों में इसके price लगबग 5 टाइम्स बड़े हैं अब तुम खुद समझदार हो हिसाब लगा लेना देखो तुमारा अगला argument statue की beauty को लेकर था statue of unity इतना सुंदर नहीं है statue इतना attractive नहीं है तुम्हारा इस इस तरका criticism सुनकर मुझे हसी आई और उससे भी ज़्यादा मुझे तुम्हारी सोच पर तरस आया अब मुझे नहीं पता कि beauty का तुम्हारी नजरों में क्या माइने हैं बस मैं एक बात कह सकता हूं कि तुम्हारा वो comment तुम्हारी सोच को reflect करता है तुम्हारी जो एक pattern है चीज़ों को देखने का उसको reflect करता है और तुम्हारे इस comment के बाद में just imagination कर सकता हूं कि अगर तुम्हें इन दो हस्तियों से मिलने का मौका या इनके साथ समय बिताने का मौका मिले तो तुम किसको चूज करोंगे I जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो भी नीचे कमेंट में लिखके जरूर बताए कि दुरूर ने किसे चूच किया होगा खेर एक समझधार इंसान की नजरों में morality, values या पावितिता से जादे beautiful चीज कोई नहीं हो सकती तुम्हारा अगला argument गावालों के विरोध को यह बात बिल्कुल सही है कि ऐसे प्रोजेक्ट में लोगों का विस्थापन होता है जो कि बिल्कुल दुखद है लेकिन हमें देश की जरूरतों को समझना पड़ेगा, सन 2002 जब दिल्ली मेटर बनी तो वहां से कुछ लोगों को हटाना पड़ा लेकिन आज इसे दिल्ली की lifeline कहा जाता है तुमने कहा कि आसपास के लोगों ने इस प्रोजेक्ट का विरोध में सरकार को लेटर लिखा है चलो इस पर भी बात कर लेता है यूनो हमारे देश में बहु अब देखो यह किस तरह की politics है यह तुम भी समझते हो देखो तुमने अपना narrative सेट करने के लिए इस लेक्टर का reference देया चलो इस narrative को भी तोड़ देते हैं देखो कोई भी समझदार इंसान किसी ऐसे प्रोजेक्ट का विरोध नहीं करेगा जिसमें उसका खुद का profit हो रहा ह इनकी वजह से जो इनके आसपास के district है उनका प्राइज जो है वो आसमान चूने लगा है और जो धाम के आसपास के जो गाओं है उनकी कीमतों में जो उच्छाल आया है उसके बारे में तो मैं बात ही नहीं कर रहा है एक छोटी छोटी दुखानों का जो किराया है गाओं के हाँ तुम्हारे सभी आर्गुमेंट में मैं इस आर्गुमेंट से एग्री करता हूँ कि हाँ बीजेपी की क्या हर एक पार्टी जो भी उसने काम किया है उनका benefit लेने की कोशिज करती है लेकिन हमारे देश के अंदर कई हजार प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो कि नहरू फैमिली क की कोशिस नहीं करते हैं बिल्कुल करते हैं यह तो देखो हमारे देश की एक तरह से परंपरा बन चुकी है अब यह कितनी सही है कितनी गलत है मैं वहां जाने की कोशिज नहीं कर रहा हां लेकिन इतना कह सकता हूं कि यह बात तो बिल्कुल भी सही नहीं है कि तुम करो तो क लाइक और सब्सक्राइब करके जरूर जाए और हो सके तो इस वीडियो को जादे से जादे अपने दोस्तों के बीच में सेयर करें ताकि ये वीडियो दुरूराठी तक पहुच पाए ताकि उसे भी पता चले कि लोग उसकी बातों को आख बन करके नहीं सुनते तो चलिए मि किसी ऐसी वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जाहें।